प्रदेश मिराजस्व सरकार के और से 3 जुलाइट ता 4 अक्टूबर 2021 को राजस्व कार्मेकों के साथ किये गए समझोते को लागो नहीं करने के खिलाब प्रदेश पर मिराजस्व कार्मेकों के और से आंदूलन किया जा रहे शरणबद तरिके से किये जा रहें आंदुरन के तहत मंगलवार को राच भर में राजसान पटवार संग के अहुखान पर उपखन करले पधर्ना प्रदर्शन का प्रदेश नक्या अहुखार्ओं पत्वार संग जिंदाबा तता मुख्यमंत्री अर्शों के हलो थोश में आओ के नारे लगाए। पत्वार संग के ओर से 24 घंटे का धर ना दिया जा रहा है। पत्वार संग शाखा ब्यावर की ओर से दिये गए एक दियुस्य धरने को बार असोशेशन ब्यावर ने भी समर्थन दिया। संग अध्य शनमान संग राठोर ने धरने का समर्थन करते हुए पत्वारियों की मांगों को जायज बताते हुए राजसरकार से शुगर ही इनकी समस्यावत्ता मांगों को पूरा करने की मांग की ताकि यामजन को होने वारी परिशानियों से बचा जा सके। मैं राजसरकार से और हम सभी राजसरकार के जो राजसर प्रदेश सद्यक्स हमारे पटवारी स्री राजंदन नीमिवाल जी जो पिछले नौ दिनों से आम अरण अंशन पर पैठे हैं अज में राजस्व मंडल राजस बोर्ड राजस्व मंडल के बाहर और 14 नवंबर से व पूरे राजस्थान के अंदर राजस्थान पटवार संग के अध्यक्स के आवाहन पर पूरे राजस्थान के सारे पटवारी प्रतेक उपकंड के बाहर सभी पटवारी उपशाखा धरने पर बैठे हैं और इसी प्रकार हम लोग ब्यावर शाखा के अध्यक्स उपादेश और सभी कारेकार्णी सरस्य इसके साथ ही सारे पटवारी लोग आमरा अंशन पर आज के लिए हम लोग बैठे हैं, आज हमारा कारे भाईशकार है, इसलिए हम लोग यहां बैठे हैं, हमारी सरकार से यही दर्खास्त है कि हमारी मांगे पूरी की जाए, हमारी जो भी मांगे है वो जल्दी से जल्दी पूरी की जाए हम सुभै आठ बजे से बैठे हैं 24 गंटे आज पूरी दिन भर 24 गंटे के लिए हम लोग धरने पर अंशन पर बैठे रहेंगे